दोस्तो बुलट क्यों नहीं लेना चाहिए बुलट एक बहुत भारी लोहा लक्कड से भरी हुई गाड़ी होती है अगर कभी गिर गई तो आपका हाथ पर टूटना निश्चित है दूसरी चीज ये आवाज बहुत करती है आवाज इतनी करती है कि जो उसके उपर बैठा रह लगता है तीसरी चीज इसका सर्वेसिंग और स्पेर पार्ट इतना महंगा है कि नार्मल जो आदमी कार चड़ता है उससे भी ज्यादा सर्विस और स्पेर पार्ट का खर्चा आता है चोती चीज इसमें फ्यूल्स का कोई भी मीटर नहीं होता अगर अचानक से आपका भी मार हो जाते है चटमा कारण इसका एवियस सिस्टम बहुत ही बेकार है और ब्रेकिंग सिस्टम तो बहुत खतरना के गाड़ी जगा पे किसी भी हाल में रुकती नहीं है इसलिए आपको ब्रेक का भी प्रॉब्लम आता है कि अगर अच्छी तरह से ना मारे तो कि एक रि लेक्सेशन नहीं मिलता है सरीर पूरी तरह से डैमेज होता है और अकड़ जाता है दस्मा कारण है गाड़ी का इंजन इतना ज्यादा गरम होता है गलती से अगर पैर टच हो गया तो सूच जल जाता है और अगर डारेक पैर टच हुआ तो पैर पूरी तरह डैमेज हो जात और आखिरी कारण जो मेरों को लगता है कि प्राइज बहुत जादा है अगर आपको नहीं लगता तो हो सकता है कि आप ये पर्चेस करें दोस्तों अगर आपको ये सारी चीजे जानकारी के बाद भी अगर आपको लगता है कि बुलट लेना जरूरी है तो आप जरूर लीजे क्योंकि बुलट आज भी रोड में दोड़ती है लोगों को बहुत पसंद आती है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो मार्केट में बुलट पर्चेस करने का एक क्रेज है क्योंकि हर आदमी चाहता है कि एक बार बुलट जरूर चड़ें तो दोस्तों यह मेरा मकसद था लोगों के साथ सेयर करता हूं दोस्तों चैनल में फर्स टाइम हैं तो चैनल को लाइक कीजिए सेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए